कंगना के एक बयान से पूरे बॉलिवोड को मिर्ची लगी हुई है अनपम खेर के अलावा पूरा बॉलिवोड कंगना रनोत के खिलाफ खड़ा है दरसल कंगना रनोत महराष्ट की उद्धव ठाकरे सरकार पर अपने बयान को लेका सुर्ख्यों में है उनके बयान पर फिल्म इंडरस्ट्री से खूब रियक्शन भी आ रहे हैं सबसे पहले तो आप वो बयान सुनिए जो कंगना रनोत ने मुंबाई आकर उद्धव ठाकरे पर दिया था कंगना रनोत ने इस वीडियो में महराष्ट की सियम उद्धव ठाकरे को तू कहकर संबोधित किया था बस इसी पर फिल्म इंडरस्ट्री में आग लगी हुई है तरह तरह के रेक्शन आ रहे हैं और आप मशूर जूली डिजैन और संजे खान की बेटी फराखान अली ने भी ट्वीट किया जो शोशल मीडिया पर इतना वारल हुआ कि जनता ने सामने आकर उसी की क्लास लगा थी फाराखान अली ने अपनी ट्वीट में कंगना रनोद पर जमकर निशाना सादा और उनके बयान पर नाराजगी जताई थी उन्होंने ट्वीट कर लिखा था कि उनके पास महराश्ट की सीम को संबोधित करने की शालीन ता नहीं है वो उन्हें तुझे कैसे कह सकती है वो महराश्ट के लोगों का प्रतिनिधित करते हैं और सम्मान की हगदार है वो अपना क्लास दिखा रही है आप नहीं तुझे क्या लगता है मेरे पास कुछ नेताओं की खिलाफ सो शिकायत हो सकती है लेकिन मैंने कभी भी किसी को व्यक्तिकत रूप से अपमान के साथ संबोधित नहीं किया है और मैं कभी नहीं करूंगी क्योंकि मुझे निर्वाची सरकार पर तो निशाना साधा ही था इसके अलावा सोनिया गांधी को भी नहीं बक्षा कंगना रनोद ने ट्वीट कर सोनिया गांधी को भी आड़े हातों लिया था और कहा था कि आप पश्चिम में पले बड़े हैं भारत में यहां रहते हैं आप महिलाओं की शंघर से पराली खान पर जनता ने कैसे उनकी क्लास लगाई आकाश लिखते हैं सत्तर उड़ पार्टी के एक प्रमुक नेता द्वारा हराम खोन केना उचित है सीम ने एक बार भी इसकी निंदा नहीं की आप किस वर्ग और संबान की बात कर रहे हैं ऐसा ही जो आपके विदाजी ने प्रिछू श्री जीनतमान को दिया था कॉरी भकवास सुवीथा लिखती है आप सम्मान कमा सकते हैं इसकी मांग नहीं कर सकते तु कोई गाली नहीं है और जो संजेराऊध ने बोला वो गाली है आपने उस समय अपना ततह कतित सब्ते क्यों नहीं बोला आमिदि लिखती है अपने CM का साथ दो लेकिन इससे ज़्यादा अच्छा होगा अगर तुम कंगना का साथ दोगी क्योंकि संजे राउद ने जो अपशब्द बोले थे तब तुम कहा थी घर टूटा है उनका जिस पर बीटती है उसे ही पता चलता है यानि कि साफ अंदारे लगाए जा सकता है कि जनता कंगना के फुल स्पोर्ट में है और उन लोगों को भी आड़े हातों ले रही है जो कंगना के खिलाफ जहर उगले का काम कर रहे हैं ऐसे मैं आप भी इस खबर पर अपनी राय रखिए साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइन्स इंडिया को सब्सक्राइब कीजे